तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Mini Attempt E Classes Channel पर तो जैसा कि आप जानते हैं Mini Attempt E Classes Channel पर मैं सौरव सर आप सभी को Needs से Related जो बच्चे तयारी कर रहे हैं Nursing की तयारी कर रहे हैं Medical की तयारी कर रहे हैं या उनका Course कर रहे हैं उन सभी बच्चों के लिए Important Important अच्छे टॉपिक्स का Description में आपके सामने लेकर आता हूं उनके Lectures लेकर के आता हूं तो इसी सीरीज को Continue करते हुए आज हम पढ़ेंगे Respiratory System के बारे में आज आप सोच रहे होंगे कि Respiratory System ही क्यों स्टार्ट किया जबकि Nervous System की सीरी चल लई है वो इसी लिए क्योंकि कई सारे Students ने लगातार कमेंट किये कि Sir Respiratory System पर वीडियो कबार आ है Sir कबार आ है तो देखिए मैं आपके लिए Respiratory System पर वीडियो लेकर आया हूं तो Class को सुरू करने से पहले एक Positive, एक Motivational Thought के साथ में हम Class शुरू करेंगे तो वो आपकी स्क्रीन पर है आप देखिए अगर आप याद रखिएगा अगर आप स्वेम हार नहीं मानते अगर आप स्वेम हार नहीं मानते तो इस दुनिया में कोई ऐसा नहीं है जो आपको हरा सके, प्लियर तो इसी उम्मीद, इसी होसले के साथ मैं आज की Class शुरू करते हैं चलिए Next, अब हम बात करते हैं आज का Topic, Respiratory System तो First of All, हमें ये जानकारी होनी चाहिए हमें पता होना चाहिए कि Respiratory System में कौन-कौन से Organs आते है Respiratory System, टू बर्ड से मिलकर के बना हुआ है, Respiratory and System Respiratory word, Respiration से लिया गया है, Means ऐसा सिस्टम, जिसमें हम उन Organs के बारे में उन Structures के बारे में पढ़ते हैं जो सांस लेने में और सांस छोडने में, Means Inspiration and Expiration Total, Respiration में Help करते हैं, ठीक है? तो उनी के बारे में आज हम discuss करेंगे, तो उरी Series में सबसे पहला आता है Nose, अगर हम Respiratory System की बात करें, तो उस Series की अगर हम बात करें, तो सबसे पहले आता है Nose, then उसके बाद में Pharynx, Pharynx के बाद में आता है Larynx, Larynx के बाद में आती है Trachea और Trachea further, Two Parts में Divide हो जाती है, Right and Left हमारा Respiratory Tract, जिसको आप Clearly एक Diagram के थुरू देख सकते है सबसे पहले आपको Nisle Cavity दिखाया है फिर Pharynx दिखाया है फिर Larynx दिखाया है, Trachea दिखाई है, Bronchioles दिखाई है Bronchi दिखाई है, Elveloid दिखाई है और Diaphragm दिखाया, तो ये prominent structure that present between the eye आप देख सकते हैं गौर से मेरे चेहरे, आप सभी के चेहरे पर नोस तो होती है, तो दोनों आख के बीच में एक उबरा हुआ ऐसा एक prominent area है जिसके थुरू हम सांस लेते हैं जिसके थुरू हमारे respiratory system में air की entry होती है, तो हम कह सकते हैं लिख लीजे, कहीं भी नोट कर लीजे ये first organ है respiratory system का, अगर आप से question पूछा जाता है, तो सकांसा यही होगा चीक है, और ये prominent area है जो की दोनों आखों के बीच में पाया जाता है और एक respiratory tract के लिए entrance की तरह ये पर्क करता है अब nose के अंदर होता क्या क्या है तो nose consist of, second point है nose consist of all factory organ all factory means सांस लेने के साथ-साथ जो बाहर से smell जो हम महसूस कर पाते हैं, जो सूंगने की हमारी शमता होती है, वो all factory sense organ की वज़े से, या all factory organ की वज़े से होती है जो की all factory nerve हमारी नाक में खुलती है, यह help करती है किसी भी smell को identify करने के लिए, clear चलिए अब बात करेंगे हम, second organ जिसका नाम है pharynx देखे, pharynx को हम common pathway बोलते हैं it is a common pathway for food and air याद रखिएगा, pharynx is the common pathway for food and air आप digestive system पढ़िए, वहाँ पर भी pharynx आएगा, respiratory पढ़ेंगे वहाँ पर भी pharynx आएगा, इसलिए इन दोनों में हम इसको comment करते हैं और बोला भी गया है, यह common pathway है food और air का, तो इससे कई सारी questions पूछे जाते हैं competitive exam में तो सबसे पहला question जो पूछा जाता है वो इसकी length पर पूछा जाएगा तो length होती है इसकी लगवग 12 से ले करके 14 cm, 12 to 14 cm and further इसको 3 parts में डिवाइड किया गया है according to location यानि जगे के according इसको 3 parts में डिवाइड किया है number 1, nasopharynx, number 2 oropharynx, number 3 laryngopharynx, nasopharynx क्या है pharynx का वो हिस्सा जो नाक के पीछे की तरफ आता है oropharynx क्या होता है oral cavity के पीछे pharynx का जो इससा आता है उसे हम oropharynx बोलते हैं और larynx के पास में near to the larynx, जो area pharynx का होता है उसे हम laryngopharynx बोलते हैं clear हो गया, चलिए अब बात करेंगे हम larynx की, तो larynx को हम voice box के नाम से जानते हैं voice box के नाम से जो हम अभी बोल पा रहे हैं वो किसकी help से बोल पा रहे हैं larynx की वज़े से, clear हो गया अब बताती है larynx की location कहा है larynx present कहा होता है तो इसकी location पर अगर आपको सवाल आएगा तो आपको answer देना होगा C3 to C6 vertebra के सामने किदर होता है यह C3 से C6 vertebra के सामने मैं आपको थोड़ा सा बता दू कि हमारी backbone 33 vertebra से मिलकर के बनी हुई है जिसमें से cervical में जो past 7 vertebra होते हैं उनको हम cervical vertebra बोलते हैं उनी के सामने means C3 से C6 के सामने यह present होता है larynx चलिए उसके बाद में next अब आता है इसकी length की वात पो इसकी length होती है लगवख 4.2 cm कितनी length होती है इसकी 4.2 cm note कर लीजे चलिए अब next organ आता है trachea trachea को हम wind pipe के नाम से जानते हैं जैसे east of aegas को हम food pipe के नाम से जानते हैं ऐसे ही trachea को हम wind pipe के नाम से जानते हैं क्योंकि इस में से हो करके lungs के लिए air जाती है location की अगर हम बात करें तो यह बिलकुल midline में यानि neck के बिलकुल बीच अभीच में होती है और at the level of C6 to T4 vertebra cervical vertebra 6 से लेकर के thoracic vertebra 4 तक इसकी location होती है उसी के सामने यह present होती है चलिए इसके बाद में अब इसकी length की बात करें तो लगबग 10 से 15 cm की लंबाई होती है और inches में अगर आप से question पूछा जाएगा तो 4 to 6 inches clear? ठीक है अब हम आते हैं सबसे main topic जो सबसे important topic है respiratory system का जो सबसे main important part है वो है lungs क्योंकि without lungs respiratory system का कोई भी महत्व नहीं है इसका कोई significance नहीं है चलिए तो lungs क्या है जैसा कि आप जानते हैं कि lungs 2 होते हैं तो it is a paired organ याद रखिएगा lungs paired organ है यह pair में पाए जाते हैं संख्या में 2 होते हैं और यह thoracic cavity में present होते हैं ठीक है? तो lungs are pair of respiratory organs and situated in thoracic cavity ठीक है? आपको दिखवी रहा होगा next बात आती है the function of the lungs is oxygenation of blood देखिए blood को oxygenate करने का काम मतलब उसके अंदर oxygen घोलने का काम कौन करता है? lungs करती है next down lungs की weight कितना होता है? तो right lungs का weight होता है 625 gram यानि 625 grams and left lung का weight होता है थोड़ा सा कम 575 gram shape की अगर हम बात करें तो इसकी shape conical shape होता है यानि कौन के जैसा होता है and color अगर हम child में बात करें बच्चों में देखें तो pink color होता है और young में brown और grey's color का ये lungs होता है ठीक है? अब note करके एक point लिखा हुआ है जिसको आपको भी note करना है कि pupils live in polluted area तो वो कही न कहीं carbon को inhale कर रहे है अगर को smoking करता है तो वो भी कही न कहीं carbon को inhale कर रहा है तो वहीं ये carbon deposit होने लगता है lungs में तो lungs का color कैसा हो जाता है dark color हो जाता है malted midty जैसा color होता है कीचर जैसा color हो जाता है और lungs damage हो जाते है आप नीचे देख भी सकते हैं, मैंने आपको lungs दोनों का डाइगराम दिखाया है, जो lungs हट के दोनों साइड में या नि लेटरल साइड में प्रिजेंट होते हैं, ठीक है, और थोरे से cavity में होते हैं, आप गवर से देखिए, चलिए, उसके बाद में next, अब बात आती है, external feature of lungs, यहनी lungs के features क्या-क्या है, इसकी shape क्या होगी, इसमें कौन-कौन से portion होते हैं, तो सबसे पहले मैंने आपको shape बताओं, तो इसकी shape होती है, conical shape, और इस lungs में apex और base नाम के दो पार्ट होते हैं, जो apex होता है, वो उपर वाला portion होता है, जिसे हम, जैसे कोई पाहड है, उसकी चो होता है, और नीचे base, base में पूरी सतय, नीचे वाली जो सतय होती है, जो चोड़ी होती है, as comparison to apex, तो यह आप नीचे गोर से देख सकते हैं, ठीक है, तो दो पार्ट हो गए, next अब बात आती है, इसके अंदर होते हैं, तीन border, border means किनारे, तो तीन border कौन-कौन से हैं, एक anterior border, एक posterior border और एक inferior border, दो surface होती है, कौन-कौन सी, costal surface और medial surface, clear हो गया, अब एक एक करके इन पर discuss करेंगे, कि apex क्या है, base क्या है, surface क्या है, border क्या है, तो apex is a blunt superior end of lungs, it projects outward, यह upward, above the level of first rib, यानि पहले नंबर की रिप से भी just उपर, यह निकला हुआ होता है, और base वाला जो portion होता है यह inferior portion होता है, नीचे वाला portion है, जो कि diaphragm के उपर रखा हुआ है, diaphragm के उपर rested है, चलिए next, अब हम बात करते है, borders के बारे में, तो इसमें borders कौन-कौन से थे, तीन border थे, anterior, inferior और posterior, anterior border कौन सा होता है, anterior border, वो border होता है, जो कि lungs form करता है, by the midline and costal surface, inferior border कौन सा होता है, जो कि midline स से या costal surfaces से, यह base को separate करता है, और posterior border जो होगा, वो smooth और rounded होता है, और जो कि anterior and inferior borders पर पर प्रसेंट होता है, चलिए उसके बाद में, बात आती है, surface की, तो इसमें दो surface होती है, costal surface और medial surface, costal surface यह large और convex होती है, और medial surface, mid sternum से या media sternum से attach होती है, या hyalum इसमें पार्ट होत आपको लग रहा होगा, थोड़ी सी वीडियो आज लंबी होगी, लेकिन, यह मैं हर point of view से लेकर करके चल रहा हूँ कि कोई भी question आपका छूटे नहीं, अगर कोई student medical की तयारी कर रहा है, या medical में ही पढ़ रहा है, तो ऐसे student को दोनों को benefit हो, इस बात को ध्यान में रखते ह कितने लोब में, तीन लोब में डिवाइड किया गया है, पहला superior, दूसरा medial और तीसरा inferior, याद रखेगा, superior, medial, inferior, फिशर्स की बात करें, फिशर्स में, division हम कह सकते हैं, तो दो फिशर्स होते हैं, राइट वाले लंग्स में, एक oblique fissor और एक horizontal fissor, next, अब हम बात करेंग हैं कि left lungs की क्या-क्या, लोब और फिशर्स होते हैं, तो left वाले लंग्स में, दो लोब होते हैं, और single fissor होता है, right वाले में क्या था, right वाले में थे, 3 लोब, 2 fissor, यहां पर 2 लोब, 1 fissor, तो लोब कौन-कौन से है, superior लोब, inferior लोब, फिशर कौन-कौन सा है, oblique fissor, ठीक right side में superior lobe, medial lobe, inferior lobe और horizontal oblique, दोनों ही fissor आप गोर से देख सकते हैं, ठीक है, अब हम बात करेंगे difference between right and left lungs, यहनि अगर आपके सामने lungs रख दिये जाएं, तो आप कैसे identify करें कि right वाला कौन सा है और left वाला कौन सा है, तो आपको यह 2-3 point याद रखने हैं, और आप identify खासियत देखते हैं, तो right lungs में 3 lobe होते हैं और 2 fissor होंगे, right lung larger होता है, heavy होता है, इसका weight लगवक 625 gram होता है, और जो right lung होगा, वो लंबाई में छोटा होता है, लेकिन चोड़ाई में बड़ा होता है, left lung की खासियत क्या होती है, इसमें 1 fissor और 2 lobe होते हैं, यह छोटा और हलका होता है, weight इसका 575 gram होता है, और यह longer यानि लंबा और narrow होता है, ठीक है, इन specification से हम clearly बता सकते हैं, identify कर सकते हैं, कि lungs right वाला कौन सा है, और left वाला कौन सा है, तो इसी के साथ मैं आज की class complete होई, अगर आपको यह class अच्छी लगी हो, तो हमारे चैनल को subscribe करें, अपने वीडियो को like करें, ठीक है, thank you, आप सभी इसी तरीके से लगातार हमारे साथ जुड़े रहिए, लगातार हमको ऐसे ही प्यार देते रहिए, बहुत बहुत धन्यवाद